How to fix Oppo phone notification problem. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी ओप्पो मॉडल में, किसी भी ओप्पो फ़ोन में नोटिफिकेशन का जो आपका प्रॉब्लम है उसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon भी दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा। दोस्तों उसके लिए हमें जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे और उसके बाद में यहाँ पे आपको शो होगा नोटिफिकेशंस एंड स्टेटस बार, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अभी देखिए सबसे ऊपर आपको मैनेज नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा होगा, उसके वहाँ क्लिक करना है। अभी दोस्तों यहाँ पे यदि आप मैनेज नोटिफिकेशन पर क्लिक करते हैं तो सारा एप्लीकेशन आपको शो होता है, ठीक है। यदि आपको कोई भी एप्लीकेशन का कंप्लीट नोटिफिकेशन बंद करवाना है तब आपको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन खोल लीजिए और यहाँ पे नोटिफिकेशन अलाउ नोटिफिकेशन इसे ऑफ कर देना है, इसका सारा नोटिफिकेशन बंद हो जाएगा, ठीक है। ऑन करना है तो इसे ऑन रख देना है, नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाएगा। और पार्टिकुलरली उस एप्लीकेशन का एक एक करके नोटिफिकेशन आप चेंज करना चाहते हैं तब तो आपको एप्लीकेशन के अंदर में ही इंटरनली करना होगा, ठीक है। अभी दोस्तों देखिए दूसरा नोटिफिकेशन हम यहाँ पे चेक करते हैं, जैसे कि अगर बैटरी आपको परसेंटेज में चाहिए तो इसे ऑन करते हो आप तब आपका बैटरी परसेंटेज में शो करेगा, जैसे कि मेरा 51 शो कर रहा है। अभी show real time network speed, यदि हम show real time network speed इसे ऑन कर देते हैं तब आप देख सकते हो zero point zero zero K B P S, मतलब मेरा इंटरनेट कैसे चल रहा है, मेरा मोबाइल कितने स्पीड में चल रहा है वो शो करेगा। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन प्रॉम्प्ट मोड यदि हम इसे ऑन करते हैं और इसे नो प्रॉम्प्ट मोड कर देते हैं, आप देख सकते हो आइकन हट चुका है। हमारे ऊपर जितना भी स्टेटस बार में आइकन होता है वो हट जाता है। अभी हम ऑन कर देते हैं, आइकन आपको दिख जाएगा, म्यूज़िक का आइकन, ठीक है। अभी allow notification bar in the lock screen, यदि दोस्तों इसे आप ऑन रखते हैं तब क्या होता है कि आपका मोबाइल लॉक होने पर भी आपको जो है नोटिफिकेशन वहाँ पे भी आपको स्क्रीन लॉक पे भी आपको शो करेगा। Show data uses at the top of the notification bar, ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी दोस्तों आपको क्या करना है यहाँ पे turn on screen for the notification, तो ये यदि आप टर्न ऑन कर देते हैं तो क्या होगा कि दोस्तों आपका स्क्रीन जो है वो ऑटोमेटिकली लाइट अप कर लेगा, लाइट अप कर लेगा, ठीक है। अभी फॉर इनकमिंग कॉल्स के लिए हो गया और मैसेजेस के लिए छोड़ के आ, बाकी सब के लिए जो है आपका नोटिफिकेशन जो है वो काम करेगा। यदि आप बंद कर देते हो, इसे ऑन करते हो, सिर्फ इनकमिंग कॉल और आपका एसएमएस वगैरह ही आपको जो है नोटिफिकेशन देगा, ठीक है। तो ये सारा है नोटिफिकेशन का सेटिंग्स जो कि आप अपने ओप्पो मोबाइल में कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.